आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, GST में रजिस्ट्रेशन लेना हुआ और भी ज़्यादा मुश्किल। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, ये देखिए आपके पास एक नोटिस आ रहा है। हमने एक GST REGISTRATION अप्लाई करा, उसके बाद हमारे पास नोटिस आया किस चीज़ के लिए, एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए। और इन्होंने ऐसी ऐसी एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगी है जिसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे। ऐसी चीज़ें इन्होंने मांगी। सर ऐसा इन्होंने क्या मांग लिया? तो पहली चीज़ इन्होंने मांगी है कि document upload, provide original copy of PAN card and Aadhaar card. पहली चीज़ ये मांग रहे हैं कि आप हमें आधार कार्ड और पैन कार्ड की ओरिजिनल कॉपी दो। तो पहली बात आप मुझे बताओ, रजिस्ट्रेशन के अंदर कब से पैन कार्ड और आधार कार्ड की ओरिजिनल कॉपी लगने लगी है? ऐसा तो कहीं रूल में लिखा ही नहीं है। वहाँ पर आपको पैन नंबर देना, आधार नंबर देना है, लेकिन कॉपी कहीं भी अटैच नहीं करनी। लेकिन यहाँ पर ऑफिसर कह रहा है कि अगर आप रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हो तो हमारे को पैन कार्ड और आधार कार्ड की ओरिजिनल कॉपी दो। तो क्या ये ओरिजिनल कॉपी हमें फिजिकल फॉर्म में जाकर देनी है, और अगर हमें अटैच करनी है तो कहाँ पर अटैच करनी है, ये हमें नहीं बताया गया। ठीक है, दूसरी चीज़ बड़ा अचंभित है, कहता है ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव की डिटेल दो। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कभी करा होगा तो वहाँ पर एक ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव की डिटेल आती है, लेकिन ये वाली डिटेल मैंडेटरी नहीं होती। हाँ, हो सकता है हमारा ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव हो, हो सकता है ना हो, लेकिन इस केस में ये क्या कह रहे हैं कि provide authorise representative consultant CA details, name भी चाहिए, मेंबरशिप भी चाहिए और ऑफिस एड्रेस भी चाहिए। क्यों चाहिए भाई? क्या ये मैंडेटरी है? मैंडेटरी तो नहीं है। हो सकता है मेरे बिजनेस में कोई ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव ना ही हो, मैं खुद ही फाइल कर रहा हूँ। तो भैया अगर आपके पास भी ऐसा नोटिस आया है एडिशनल इन्फॉर्मेशन का, आप ये जवाब दे सकते हैं कि सर पैन कार्ड और आधार कार्ड की कॉपी कहीं भी नहीं मांगी है, इसलिए हमने डिटेल दी है, तो अगर अटैचमेंट करनी है तो कहाँ करनी है ये बताओ। और आप बता सकते हो कि ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव की डिटेल भाई हमारे पास नहीं है, हमारा कोई ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, तो ये डिटेल हम आपको कहाँ से दें। और अगर आपको देनी है डिटेल तो इसमें किस तरह की डिटेल जाती है, आप अपने अकाउंटेंट की डिटेल दे सकते हो, आप प्रोफेशनल की डिटेल दे सकते हो। ज़रूरी नहीं है प्रोफेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट हो। अगर प्रोफेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो उनका मेंबरशिप नंबर दे सकते हो, अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं है तो मेंबरशिप नंबर देने की नीड नहीं है। लेकिन इसमें एक कॉलम आता है जो कि ऑप्शनल है। इसके अलावा ये क्या कहते हैं कि भाई हमें प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस की डिटेल दो जो कि बिल्कुल ठीक हो। अब यहाँ पर हमने डिटेल दे दी, डिटेल में हम क्या लगाएंगे, रेंट एग्रीमेंट लगाएंगे, और रेंट एग्रीमेंट के साथ साथ हम क्या लगाएंगे जी, इलेक्ट्रिसिटी बिल लगाएंगे। लेकिन यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं, Also provide original copy PAN card of property owner. भाई आपको प्रॉपर्टी ओनर के पैन कार्ड की भी डिटेल देनी पड़ेगी, जिससे कि हम सिग्नेचर वेरिफिकेशन करने लगे। अगर मैं अपने प्रॉपर्टी ओनर को बोलूँगा जाकर कि भैया आपसे मैंने किराए पर लिया हुआ है, आप मुझे अपने पैन कार्ड की डिटेल दे, तो क्या प्रॉपर्टी ओनर मना नहीं कर देगा कि भाई मैं तुझे पैन कार्ड की डिटेल अपनी क्यों दूँ, तू मुझे दे रहा है पाँच हज़ार रुपये महीने का रेंट या मुझे दे रहा है दो हज़ार रुपये महीने का रेंट, तो मैं तुझे पैन कार्ड की डिटेल क्यों दूँ, किस लॉ में लिखा है कि मैं तुझे पैन कार्ड की डिटेल दूं। तो यहाँ पर क्या है, जो GST ऑफिसर्स है ये कुछ ज़्यादा ही चीज़ें मांग रहे हैं, जबकि लॉ में ऐसा मेंशन नहीं है। भैया अगर तुम्हें कोई डाउट लगता है तुम फिजिकल वेरिफिकेशन करने चले जाओ ना, फिजिकल वेरिफिकेशन कर लो अगर तुम्हें कोई डाउट लगता है, लेकिन इस तरीके से क्लाइंट को परेशान मत करो। इस तरह की चीज़ें आप ना मांगो कि जिससे क्लाइंट परेशान हो। बाकी क्लाइंट्स के लिए सजेशन ये है कि भैया जो भी चीज़ें तुम्हारे पास हैं उनकी डिटेल आप उसे प्रोवाइड कर दो, जिससे आपका रजिस्ट्रेशन में डिले ना हो। हालांकि इतनी सारी डिटेल हमने मांगते हुए नहीं देखा, और आप यहाँ पर रिप्लाई कर सकते हो कि ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव क्या है, ऑप्शनल है सर, मेरा कोई है नहीं। प्रमोटर पार्टनर में पैन कार्ड और आधार कार्ड कह सकते हो कि सर ओरिजिनल मेरे पास है, कहो तो मैं विजिट के दौरान आपको दिखा दूं डिपार्टमेंट में आके, और अगर आप कहते हो तो मैं अटैचमेंट में लगा देता हूँ। तीसरी चीज़ यही आप कह सकते हो, प्रॉपर्टी ओनर अगर आपको पैन कार्ड दे देता है तो उसकी फ़ोटोकॉपी लगा दो, अगर वो नहीं देता तो आप कह सकते हो कि सर वो अवेलेबल नहीं है। तो अगर इस तरह रजिस्ट्रेशन हुआ तो बड़ी दिक्कत आ सकती है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि क्या ये सारी डिटेल मांगना वैलिड है या नहीं, क्या इतनी चीज़ें ज़रूरी है या नहीं, क्या डिपार्टमेंट को फिजिकल वेरिफिकेशन करनी चाहिए या नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और हाँ, सितंबर की मैगजीन के लिए परेशान मत हो, आज आप सब लोगों को मेल पर आ गई होगी। अगर आज आपको मेल पर नहीं आई है तो कल तक मेल पर आ जाएगी। अगर किसी केस में आपको मेल पर नहीं पहुँचे, अपनी मेल को चेक कर लेना, और नहीं तो इन नंबर पर व्हाट्सअप कर देना कि सर हमें मैगजीन की कॉपी नहीं मिली। प्रिंटिंग पर मैगजीन जा चुकी है, जैसे ही प्रिंट होकर आएगी फिजिकल कॉपी भी 10 तारीख तक हम आपको कोरियर कर देंगे। अगर आपने अभी तक हमारी मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई है तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके सैंपल कॉपी ले लो और मैगजीन को सब्सक्राइब करा लो। सितंबर का एडिशन काफ़ी अच्छा एडिशन है। चलिए इस वीडियो को हम यहीं पर क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.